हम सब की जिन्दगी का सबसे हसिन पल होता है हमारा बच्पन ना किसी बात की कोई चिंता होती है और ना ही फिक्र ना वर्तमान की चिंता और ना ही भविश्य की लेकिन एक समय बाद एसा एक पल आता है जब हम सब को हमारी जिम्मेदारियों का एसास हो जाता है अपना कोई होता जो हमारी करियर में मारगदर्शन करता सब जानते हैं कि एक गलत कदम किसी का भी करियर बेकार कर सकता है और वही सोच समझ कर उठाया गया कदम किसी की भी जिन्दगी बदल सकता है इन्हीं सब बातों का ध्यान रखते हुए हमने आपके लिए एक खास वीडियो बन Trump कर देते हैं हमें पता भी नहीं होता कि एक फिल्ड पूरी जिन्दगी के लिए अच्छी है या नहीं करियर का डिशिजन कोई सधारन डिशिजन नहीं होता आप जो डिशिजन लेते हो उसका सीधा अस्र इस बात पर होता है कि आप कैसी जिन्दगी जीना चाहते है क्य दिमाग खुला रखे और आपकी field में कई सारे options रखे ताकि आपने जो field चूज की है उस field के अलग-अलग part में आपको job करने की flexibility मिले For example, अगर आप photographer बनना चाहते हैं तो photography course के साथ writing का course भी कर ले जिससे आप photography पर book लिख सकते हैं या blog बना सकते हैं अगर आपने कोई ऐसी field चूज की कि जिसमें आपकी कोई strength नहीं है तो पूरी जिंदगी उसी काम में आपको survive करना पड़ेगा जब हम कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें हमारे skills नहीं है या फिर बहुत कम है तब हमारा career आगे नहीं बढ़ पता और यह हमारे दुख और तनाव का कारण बन जाता है इसलिए अपनी strength को जाने उस field को समझे और उसके बाद ये निरने ले आप जो field चुनने का सोच रहे है उस field से related कोई भी काम आपको दिया गया बिना किसी payment के तब भी उस काम को करने की इच्छा आप में होनी चाहिए इसी यह समझाएगा कि आपको ओ काम कितना पसंद है उस काम में आपको कितना interest है फ्रेंड्स आपके दिमाग में करियर को लेकर जो भी option है उससे related लोगों से मिले और उस field के बारे में जानने की कोशिश करे उनसे कुछ सवाल पूचे जैसे कि क्या हो इस काम को अभी भी पसंद करते है क्या इतने सारों बाद भी इस काम में उनको interest है इस field में क्या-क्या परशानिया आती है ऐसे बहुत सारे सवाल आप पूच सकते हैं एस सब पूचने और जानने के बाद आप समझ जाएंगे कि उस field के लिए आप सही है या नहीं आपको पता है कि हिंडी में एक कहावत है सुनो सबकी और करो मन की मतलब सब कुछ सुनने और समझने के बाद जब निर्ने लेने का टाइम आता है तब हमें जो बेस्ट लगे जो सही लगे वही field या career चूज करना है सब समझने के बाद जिस काम में आपका interest है आपका passion है वही काम आप चुने आपके माता-पिता, teachers, career counselor सब आपका भला ही चाहते हैं लेकिन आपको decision खुद लेना है क्योंकि आपको खुद से बहतर कोई ने जनता आपको जो life जीनी है, जो पाना है, उसके लिए career खुद चुने और जो भी career चुना है, उसके लिए बहुत सारी मेहनत भी करें एक points चानने के बाद आपको एक clear हुआ होगा कि कैसे आपको आपना career चूज करना है So friends, all the best for your bright career एसी और भी informative वीडियोज के लिए हमारे चैनल को like, share और subscribe करना ना भूलिए